हेलो क्लास 10th students कैसे हैं आप लोग बैटे स्वागत आपका मेरे चैनल study tour with SP रावत में अब तक हम लोग trigonometric class 10th पर 5 वीडियो पब्लिश कर चुके हैं जिसमें almost सभी concept को cover कर लिया गया है except trigonometric identities प्यारे बच्चों आज हम लोग trigonometric identities के बारे में बात कर रहे हैं आप लोग इस वीडियो को end तक देखे और बिना रटे सिर्फ समझ कर मेरे बेटे कोशिश करिए कि ये किस तरीक से काम करती हैं और लीजिए ये है इसका 6th part और 6th part में मेरे बेटे हम लोग बात कर रहे हैं trigon metric identities के बारे में trigonometric identities क्या है प्यारे बच्चों सबसे पहले हम लोग आपको बताते हैं कि यहां हमारे पास relationship होती है relationship between trigonometric function trigonometric functions sir यह relationship कैसे दिखाई देती है लो बेटे इन में से एक relationship बेटे हमें दिखाई देती है sin square theta अब बच्चों यहां पर बात आती है कि यह relationship यह relationship कैसे बनी है अब यह relationship कैसे बनी है अगर यह बात हमें समझनी है तो चलिए फिर से हम बात करते हैं राइट एंगल ट्रेंगल के बारे में लीजे विटे एक ट्राइंगल है A, B, C which is right angled at B जो के right angle है बिटे बी के उपर अब इस right angled triangle को अगर हम ध्यान से देखें तो बच्चों हमारे पास इस right angled triangle में एक relationship आता है A, B square plus B, C square equals to A, C square सर यह angle क्या है यह मेरे विटे acute angle theta है और अब यह relationship हमारे पास आया अब अगर हम लोग ध्यान से देखें और अगर मैं इसे में मेरे विटा मैं इसी जो pythagoras theorem से यह हमारे पास एक relation है अगर मैं इससे divide कर दूं A, C square से तो dividing both sides by A, C square तो मेरे प्यारे विच्चों आपके पास आता है A, B upon A, C whole square B, C upon A, C and whole square A, C upon A, C whole square यानि A, B क्या है सर? A, B upon A, C सर यह तो sine theta होते हैं? Yes, this is sine square theta सर, B, C upon A, C, B, C upon A, C सर यह तो cos theta होता है तो cos square theta and यह हुआ मेरे विटे 1 तो यह देखे मेरे विटा यह जो पहला relationship है यह आपके पास इस तरीके से इस तरीके से मेरे विटे आपके पास आया ध्यान से देखे and similarly अगर हम लोग divide करे मेरे विटा अगर हम सपोज से 1st ले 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 now dividing both sides of of equation first by मेरे विटा एक बार आप a b a b square से divide करे एक बार अगर आप a b square से divide करेंगे तो आपके पास क्या relation आएगा a b upon a b यह one हो जाएगा sir b c upon a b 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 sir this upon this यह क्या होता है sir b c upon a c इसका मतलब यह caught होता है sir caught b c upon a c caught तो मेरे बेटे यह बन जाएगा आपके पास one plus cot square theta equals to cos sec square theta and similarly similarly मेरे बेटे की कौरे आप लोग डिवाइद करें बहुत्साइट ढिवाइद बचसपे बहुत्साइट साइट साइट अब्साइट साइट उग्त der square तो आपके पास a b upon b c बेटा देखे अगर हम first को divide करें तो आपके पास आएगा a b whole square upon b c whole square plus 1 equals to a c upon b c a c square upon b c square sir a b upon b c तो 10 होता है yes 10 square theta plus 1 equals to a c upon b c a c upon b c आपके पास होता है sec square theta तो लीजिए बेटे ये आपके पास तीनों relationship इस तरह से आपके पास आए और मेरे बेटा इस तरह से ये तीन identities हमारे पास बन थी है और insert related फिर हम questions को solve करते हैं तो आपके 8.4 जो exercise है बेटे वो इसी से related है तो अब हम लोग जान सकते हैं बहुत अच्छी तरह से कि इनको किस तरह से prove किया जाता है plus sign square 27 degree upon cos square 17 degree plus cos square 73 degree को आप लो evaluate करें तो लेजे मेरे बेटे हम क्या देखते हैं यहाँ पर पहली बात तो sign sign है sir sign cos होता तो कुछ होता और फिर sir angle भी different है sir कुछ नहीं हो सकता इसका पहले आप मेरे बेटे इसे complementary angle से क्या हम बेटा ऐसा लिख सकते हैं 90 degree upon 27 sir यह भी तो 63 होता है बिलकुल sir हम कर सकते हैं साइन स्क्वेर 27 और बेटे जी नीचे फिर से आप देखें क्या इसको भी हम लोग cos square 90 degree minus 73 लेख सकते हैं sir यह भी तो 70 नहीं होता हैं ऐसा इसलिए हम लोग कर सकते हैं मेरे बच्चो और आप उपर देखें आप ध्यान से आपने देखा था sin 90 minus theta equals to cos theta होता है तो यह हो जाएगा cos square 27 degree plus sin square 27 degree upon sir यह sin हो जाएगा sin square 73 degree plus cos square 73 degree oh my god इसका मतलब तो sir यह 1 हो गया हमारी यह trigonometric identity है sin square theta plus cos square theta equals to 1 तो sir यह तो उपर 1 होता है sir angle कुछ भी हो yes बेटे यह यही तो बता रहा है कि angle जाए theta यानि theta मतलब कुछ भी पर दोनों same angle होने बहुत जरूरी है तो मेरे बेटे यह आपके लिए बन जाता है 1 so this is 1 तो मेरे बेटे इसलिए यह बनता है आपके लिए 1 चलिए बेटे इसमें कुछ और भी हम लोग देखते है इसी का 65 डिग्री प्लस कॉस 25 डिग्री साइन 65 डिग्री सर यह क्या हुआ सर यह तो एक फॉर्मुला भी होता है साइन आ कॉस भी कॉस से साइन भी सर लेकिन अभी बेटे आप लोग छोटे छोटे हो आप इसके बारे में नहीं जानते हाइर स्टडी में पढ़ेंगे लेकिन हम लोग क्या सर इसी तरीके से से सॉल कर सकते हैं यह बेटे देखेगा क्या हम साइन 25 को लिख सकते हैं 90 डिग्री माइनस 65 यह सर यह 25 डिग्री का डिफरेंस होगा कॉस 65 डिग्री एज़ टिस को मेरे बेटे अगर यहां पर अब आपने साइन में चेंज करा तो वह कॉस में बदलेगा इस बार मेरे बेटे आपको कॉस में चेंज करना है तो कॉस 90 डिग्री माइनस 65 डिग्री और फिर यहां बेटे साइन 65 धियान रखना मेरे प्यारे बच्चों यहां पर अगर आपने इस फॉर्मूले के हिसाब से इस रिलेशन्शिप में यहां साइन चेंज करा है तो इस तरफ कॉस में चेंज करना अगर आप यहां फिर साइन चेंज कर देंगे तो आपसे एक question नहीं हो पाएगा तो एक तरफ sign में और एक तरफ cost में जैसे sign में change करा यह cost बन जाएगा बैटे complimentary angle से अगर आपने complimentary angle की class नहीं देखी तो जो previous published class है बैटे आप playlist में जाकर इस देख सकते हैं और आपको मिलेगा कि complimentary angle से related पूरी वीडियो वहां पर available है तो मेरे प्यारे बच्चों cos 65 and cos 65 sir यह क्या हुआ यह sign हो जाता है बैटे sir कैसे होता है इसके लिए बैटे आपको फिर वही class देखनी पड़ेगी आप ऐसे कैसे पूछ सकते हैं कि कैसे होगा तो मेरे बैटे मों प्रूब करवाया है इन सबको तो लीजे बैटे यह हो गया cos square 65 plus sin square 65 और sir हम क्या देखते हैं यह तो identity हो गया यहाँ जैसे angle yes तो यह होता है 1 और इस तरीके से मेरे प्यारे बच्चों इन identities को आप use करें इनसे questions solve करें और बहुत सारे questions solve करें next class में हम इसी पर और एक part बनाएंगे जिसमें आपके और बहुत सारे questions को हम लोग solve करवाएंगे तब तक आप खुद questions करते रहें thank you thank you very much